आज हम करेंगे क्लास 6, चाप्टर 6, ब्रेंटीजर्स, क्वेस्टन नमबर 1A, टिक दा करेक्ट और सन, यह है, मिसेस सालिनी इस पी एर्स ओफ एज नाव, थ्री एर्स अगो, हर एज इन एर्स वास, देखें, मिस्तर सालिनी पी एर्स की है, और हमें उनका एज बताना है कि त दो साल की है, तो तीन साल पहले निकालने के लिए क्या करेंगे, 100-3 करेंगे, उसी तरह यह पी एर्स की है, तो निकालने के लिए, पी माइनस 3, आप्शन 3, बी है, इफ दप पेरिमीटर आफ स्क्वार इस क्यू मीटर्स, देन, लेंट आफ इच साइड इन मीटर इस, तो ह साइड निकालने के लिए क्या करेंगे, एरिया को, पेरिमीटर को 4 से डिवाइड कर देंगे, तो और पेरिमीटर है क्यू, तो क्यू डिवाइड बाइ 4, आप्शन 2, सी है, एक्सप्रेशन अब डेन, वेन, के इस मल्टिप्लाइड बाइ 2, एन देन, सब्ट्रेक्टेट फ तो हमें बताना है कि वे एक्सप्रेशन क्या होगा, जब के 2 से मल्टिप्लाइड होगा, और 5 में से सब्ट्रेक्ट होगा, तो 2 इंटू के करेंगे तो होगा 2K, और फिर 5 में से सब्ट्रेक्ट करना है, 5 को नहीं सब्ट्रेक्ट करना है, 5 में से, मिन्स 5 माइनस, 5 माइनस 2 के option 3, D है number of notebooks bought bought 4 rupees T at the rate of rupees 40 per notebook is, तो मा लिजे 10 notebook खरी देंगे, तो उसका rate क्या होगा, 10 into 40 और यहाँ पे हम T notebook खरी दें, तो उसका rate हो जाएगा 10 to 40, 40 T, E है, X is equal to 6, Y is equal to 2, Z is equal to 3, what is the value of expression XY minus XZ divided by Z square, तो देखिए, X क्या है 6, तो X के जगा 6, Y के जगा 2, तो X into 2, फिर X के जगा 6, Z के जगा 3, तो यहाँ पे माइनस, और Z square, 3 square, 6 to 0, 12, 6 to 3, 18, 3 का square होगा 3 into 3, 9, तो 12 में से 18 जाएगा तो होगा minus 6, 12 में से 18 नहीं जाता है तो 18 में से 12 को minus कर लेंगे और minus का sign लगा देंगे, तो यह होगा minus 6 by 9, इसको कटाएंगे 3 से 3, 2 जा 6, 3, 3 जा 9, minus 2 by 3, यह होगा option A. B है answer the flowing questions A. Your mom has a sum of rupees X, C. Spend rupees 3,000 on grocery and rupees 2,000 on milk, write the algebraic expression for the amount left with her, तो total money spend क्या होगा, spend on grocery and spend on milk, तो 3,000 plus 2,000 is equal to 5,000, तो अब उनके पास कितने पैसे बचे, total में से हम खर्च की हुए रुपए को minus कर देंगे, total कितना है X, minus करना है, खर्च कितना हुआ है, 5,000, X minus 5,000, यह होगा हमारा answer, B है, the digit in the once place of a two digit number, is twice the digit at the tens place, what, write the number, तो जो दो digit का number है, tens पे जो digit है, उससे two twice है, means दो गुना है, once का digit, तो माली जो tens पे X है, अगर, 10s digit पे, तो once digit पे क्या है, twice the digit of tens place, तो tens place के twice, means 2 into, दो गुना, तो 2X हो जाएगा यह, अब इसे हम लिख देते हैं, माली जे, 28 को हम कैसे लिखते हैं, 28 को लिखते हैं, 20 plus 8, तो हम X, 2X को कैसे लिखेंगे, 10, X plus 2X, तो यह हो जाएगा, 12X, एंसर में 11X दिया है, जो की रॉंग है, राइट होगा, राइट एंसर है, 12X, C है, in a notebook cost rupees, if a notebook cost rupees P, and a pencil cost rupees S, then what will be the cost of 2 notebook and 3 pencil, तो 2 notebook का cost होगा, 2 into P, 1 notebook का है P, तो 2 notebook का 2 into P, और 1 pencil का है S, तो 3 pencil का 3 into S, तो 2 into P होगा 2P, और 3 into S होगा 3S, 2P plus 3S, यह होगया answer, D है, what will you get if 3 times X is subtracted from the largest 2 digit number, तो largest 2 digit number क्या होता है, 99, 99 में से हमें क्या minus करना है, 3 times X, means 3 into X, 3 into X होगा 3X, यह होगया answer, E है, last है, Rohit travels by car with the speed of X km per hour for 2 hours and 3 hours with the speed of Y km per hour, write the expression for the total distance traveled by him, तो चलिए इसे करते हैं, मैं यहापे question लिख देता हूँ, तो distance of first 2 hours का क्या निकालने के लिए, distance निकालने के लिए हम करते हैं, time into speed, time at 2 hours, distance और speed कितना है, X km per hour, तो 2 into X करेंगे, तो 2X km हो जाएगा, first 2 hours के लिए, अब last 3 hours के लिए क्या करेंगे, time into speed, time है 3, speed है Y km per hour, तो यह हो जाएगा 3Y km, अब total distance के लिए इन दोनों को add कर देंगे, 2X plus 3Y, यह हो गया answer, इस चैनल को subscribe कर दीजिए, thanks for watching, कर देंगे,